होटल में आ चुके हैं। जी।
चमत्कारी मनौना धाम में है।
पचास रुपये में पाँच रोटी चावल है, दो प्रकार की सब्जी है, बढ़िया व्यवस्था है। हंसो नहीं भैया, क्या क्या दिक्कत हो? नया मंदिर बन रहा है, आप लोग अगर आते हो इस तरीके से रजाई गद्दा मिल जाता है। मंटू भाई मुंह क्यों छुपा रहे हो, दिखाओ। दोस्तों नमस्कार, मैं सुरेश कुमार, आप देख रहे हैं सुरेश के ब्लॉग यूट्यूब चैनल। और इस समय हम हैं मनौना धाम। दोस्तों आप लोगों की कमेंट के अनुसार कि भाई यहाँ पर रहने की क्या व्यवस्था है और खाने पीने की क्या व्यवस्था है, तो दोस्तों जैसे ही आप लोगों ने कमेंट किया हम तुरंत मनौना धाम पहुँचे। बरेली लखनऊ से 300 किलोमीटर दूर हमें आना पड़ा और लखनऊ हमारे घर से पाँच पाँच सौ किलोमीटर है। कुल मिलाकर 700-800 किलोमीटर दूर से हम आए हुए सिर्फ आप लोगों की वजह से कि भाई यहाँ पर खाने पीने की क्या व्यवस्था है और रुकने की क्या व्यवस्था है। तो दोस्तों देख सकते हो ये सामने है मनौना धाम और ये बोर्ड पढ़ के आप प, प, समझ सकते हो यहाँ पर काफ़ी अभी भीड़ था। तो दोस्तों अभी हम आपको ले चलते हैं, खाने पीने की क्या व्यवस्था है वो हम आपको दिखाते हैं। आओ दोस्तों फाइनली हम होटल में आ चुके हैं। भाई यहाँ पर जो भंडारा चलता है, जो खाना पीना यहाँ पर चलता है, और आप लोगों को बताने के लिए कमेंट के अनुसार कि भाई यहाँ पर खाना पीने की क्या व्यवस्था है। तो यहाँ पर जो भी सुविधा है, जो भी व्यवस्था है, मैं नहीं बताऊँगा। यहाँ का जो भाई ओनर है उनसे हम बात करेंगे लाइव। तो भाई हमारे ऑडियंस को बताइए, जो भी दूर दराज से आना चाहता है और आता है, उनका एक ही सवाल होता है, भाई यहाँ पर खाने पीने की क्या व्यवस्था है, रहने की क्या व्यवस्था है, खाने में कितना उनको पैसा देना पड़ेगा, क्या उनका क्या उनको खर्चा रहेगा, वो आप थोड़ा सा डिटेल में बताइए। पहले आप अपना नाम बताइए।
जी myself Aman Gupta from Kasumra.
और अच्छा जी, अभी आप कहाँ पर हो इस समय, कहाँ पर हो?
और ये मनौना में, ये मनौना धाम, चमत्कारी मनौना धाम में है इस टाइम।
जी अच्छा।
हाँ, तो इधर हम क्वालिटी मेंटेन कर रहे हैं, जितना हमसे हो रहा है हम क्वालिटी मेंटेन करते हुए चल रहे हैं।
जी जी जी।
पहले हमने चालीस रुपये में पेट भर के खाना स्टार्ट किया था, उसमें हमारा एवरेज नहीं गिर रहा था।
जी। जी जी जी।
अब हमारा क्वालिटी है, जैसे हम लिमिट एक डाइट सेट की है हमने, पाँच रोटी राइस और दो सब्जी सलाद अचार।
जी। जी। जी।
अगर तवा रोटी चाहते हैं तो आप तवा रोटी मिलेगी।
सब्जी में क्या रखे आप?
आ, जो रो रहता है नॉर्मल खाना, दाल है, गोभी आलू है, छोले आलू है, दाल मखनी है, उड़द राजमा है, जो भी रहेगा वो मिलेगा।
अच्छा
और जो आपको अगर अपने ऑर्डर वाइज बनवाना है तो आप ऑर्डर कर सकते हैं, सिर्फ आधा घंटे का टाइम लगेगा, वो भी तैयार मिलेगा।
हम्म हम्म अच्छा अच्छा, कोई अगर अपना पसंद का खाना चाहे जी, तो कितना प्राइस रखा हुआ आपने एक, एक व्यक्ति के लिए जो भक्त जन यहाँ पर आता है?
हाँ, फिफ्टी रुपीज़ में आ, दो सब्जी, राइस और पाँच रोटी,
अच्छा अच्छा अच्छा, पांच रोटी चावल है, दो सब्जी है,
चावल भी है, दो सब्जी है, सलाद भी है, अचार भी है, पानी कॉस्ट ऑफ फ्री है, नॉर्मल वाटर है, कॉस्ट ऑफ फ्री है।
अच्छा अच्छा, अच्छा अच्छा। तो थोड़ा भीतर देखा दोस्तों, देख सकते हो काफ़ी बड़ा एरिया है। अभी कुछ लोग यहाँ पर भोजन करके यहाँ से निकल चुके हैं और अभी कुछ लोग यहाँ पर तैयार भी है कुछ खाने, मतलब यहाँ खाना खाने के लिए। तो आप लोगों की कमेंट के अनुसार हम यहाँ पहुँच चुके हैं। और भैया बोल रहा है भाई तवा रोटी भी मिल जाता है।
तवा रोटी भी है, पूड़ी भी है,
अच्छा, पूड़ी भी है, तंदूरी रोटी भी बनाते हो क्या?
तंदूरी रोटी भी है।
अच्छा, तीन प्रकार की रोटी बता दो आप थोड़ा सा।
जी, तीन टाइप की रहेंगी।
अच्छा,
और अगर आपको और भी चाहिए, एक्स्ट्रा चाहिए तो आप आलू पराठा भी बन जाएगा, पनीर का पराठा भी बन जाएगा, आप बस थोड़ा वक्त देना पड़ेगा।
एक्स्ट्रा कुछ चाहिए? आलू पराठा वगैरह? अच्छा अच्छा, किसी भी समय दिन में किसी भी समय खा सकता है।
हाँ हाँ, किसी टाइम।
जी thank you भैया। तो दोस्तों जिस तरीके से मैंने आपको बताया, भैया ने भी बताया, पचास रुपये में पाँच रोटी चावल है, दो प्रकार की सब्जी है। और अगर आप चाहें तो तवा रोटी खा सकते हो, नहीं चाहे तो तंदूरी और पूड़ी भी खा सकते हो। तो दोस्तों हम लोगों को भी यहाँ पर खाना खाना है, वो भी हम आपको इसी वीडियो में दिखाएंगे। हम लोग भी यही खाएंगे और आप लोगों के लिए भी यही यहाँ आकर इस तरीके से यहाँ पर हज़ारों दुकान है दोस्तों, आप देख सकते हो काफ़ी सारा लंबा दुकान है। सारे दुकान आपको खाने पीने की नहीं मिलेंगे और कई दुकानें ऐसी है खाने पीने की यहाँ पर मिल जाएंगे, आजू बाजू में भी आपको देखने को मिल रहा है। और यहाँ जैसे ही आप आते हो भाई, यहाँ पर खाने पीने के लिए बहुत सारी ऐसी दुकानें मिलेंगे जो आप बहुत ही कम पैसे में आप यहाँ पर भोजन कर सकते हो। और दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ का जो रहने की जो व्यवस्था है वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। और यहाँ आप कैसे रह सकते हो और रहने के लिए आपको क्या कॉस्ट देना पड़ता है, कितना पैसा लगता है और रहने की क्या व्यवस्था है। तो दोस्तों बने रहिए आप हमारे साथ, दिखाते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर खाना खाएंगे, इसके बाद आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हो डेफिनेटली हम लोग खाना के लिए रेडी हो चुके हैं। भैया ने हम लोगों के लिए बढ़िया खाना की व्यवस्था किया। यहाँ पर पचास रुपये में मात्र आप देख सकते हो इस प्रकार से आप रोटी सब्जी भी है, दाल भी है, अचार भी है, बढ़िया सब्जी देखने को मिल रहा है। तो मनौना धाम अगर आप आते हो, अगर आने की विचार आप बनाते हो, यहाँ रहने की और खाने पीने की कोई अव्यवस्था नहीं रहता है, बढ़िया व्यवस्था है। सभी लोग श्रद्धापूर्वक और भाव से मन से भोजन प्रसादी कराते हैं। तो ये तो हो गया दोस्तों खाने पीने की क्या व्यवस्था यहाँ पर है, को इसी वीडियो में दिखाएंगे कि रहने की क्या व्यवस्था है। तो सबसे पहले हम लोग खा लेते हैं दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं। दोस्तों हम तीनों ने फाइनली खाना पीना यहाँ से खा चुका है और वहाँ पर हम लोग जा रहे हैं सोने के लिए, जहाँ पर हम लोगों को विश्राम करना है। और वो भी आप हंसो नहीं भैया, क्या क्या दिक्कत है?
महाराज की क्या महाराज के संग बहुत मजा आया क्या
तो भैया खाना पीना खाकर हम तीनों कंप्लीट हो चुके हैं और अभी हम लोगों को जाना है वहाँ पर। देखिए वो जो मंदिर बन रहा है, पूरा नया मंदिर बन रहा है, वहाँ है सोने की व्यवस्था, वो हम आपको दिखाते हैं। चलते हैं, चलो भाई वहाँ चलते हैं, आपको दिखाते हैं भाई सोने के लिए क्या व्यवस्था है, रुकने की क्या व्यवस्था है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि बार बार आप लोग कमेंट कर रहे थे कि भाई यहाँ पर रुकने की क्या व्यवस्था है, तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, यह ये जो मंदिर आप देख पा रहे हैं, मंदिर का काम अभी चल रहा है।
आप देख सकते हो नया मंदिर बन रहा है और इसी ठीक इसकी मंदिर के नीचे एक हॉल रूम है ना, तो हॉल रूम है यहाँ पर। तो इसी हॉल रूम में आप रुक सकते हो। यहाँ पर गद्दा मिल जाता है, पल्ली मिल जाता है, रजाई बोलते हैं जिसको, वो मिल जाता है आपको। और मात्र दस रुपये देना पड़ता है आपको। और दस रुपये इसलिए देना पड़ता है यहाँ पर कि उस गद्दा रजाई जो गंदा हो जाता है, मंदिर कमेटी वाले उसको धोकर साफ़ सफाई करके फिर से रख सके। वो दस रुपये आप किराए के मत समझिए, वो दस रुपये इसलिए देना पड़ता है आप लोगों को, और हमें भी देना पड़ता है इसलिए कि भाई यहाँ पर जो भी रहने आते हैं, जो गद्दा पल्ली रजाई जो गंदा हो जाता है उसको धोने के लिए, साफ़ सफाई के लिए। तो दोस्तों यहाँ रहने के लिए जो गद्दा रजाई पल्ली मिलता है, जो आपको दस रुपये देना पड़ता है, उसको धुलवाई भी होता है, उसमें से जो भी पैसा बचता है ये मंदिर कमेटी वाले क्या करते हैं, ये आप देख पा रहे हैं, ये मंदिर निर्माण के लिए लगा देते हैं। तो दोस्तों कहीं ना कहीं आपका भी एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये यहाँ दान में जा रहा है और मंदिर निर्माण के लिए जा रहा है। तो आप अगर यहाँ पर आते हो दर्शन करने के लिए, khatu shyam बाबा जी की द्वार पर मनौना धाम बरेली में पड़ता है। आप अगर पूरा वीडियो नहीं देखे होंगे तो आप हमारा पहला सीरीज जरूर देख लेना, उसमें हमने एड्रेस सब कुछ दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर आने के बाद आपको मुझे नहीं लगता कि रहने के लिए कोई ज़्यादा अव्यवस्था है, बढ़िया व्यवस्था है। आप एक दिन, दो दिन, पाँच दिन, आठ दिन यहाँ पर रुक सकते हो और रुक कर आप बढ़िया आराम से आप दर्शन करके जा सकते हो। अगर किसी भी प्रकार के आप मरीज लेकर यहाँ पर आना चाहते हो तो मरीज की व्यवस्था भी यहाँ पर है। बाबा जी क्या करते हैं, अगर आपके पास कोई क्रिटिकल मरीज है, इमरजेंसी मरीज है, बाबा जी खुद अपनी गद्दी छोड़कर आते हैं मरीज को देखने के लिए। तो दोस्तों दिखाते हैं थोड़ा सा अंदर का नज़ारा, किस प्रकार से हम लोग गद्दी पल्ली बिछाते हैं वो हम आपको दिखाते हैं। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो इस तरीके से गद्दा पल्ली बिछाकर लोग विश्राम करते हैं, रहते हैं। ठीक हम अंदर ले चलते हैं भाई, अंधेरा है थोड़ा सा, लाइट की व्यवस्था थोड़ा सा कम है यहाँ पर। और ये देखिए हमारा भाई, अरे भाई आ चुका है लाइट। ये देखिए भाई इस प्रकार से यहाँ पर जो मनौना धाम है, तो आप लोग अगर आते हो इस तरीके से रजाई गद्दा मिल जाता है भाई। हमारे साथ है विकास भाई, मंटू भाई मुंह क्यों छुपा रहे दिखाओ, मंटू भाई बैठे हुए सो रहे। तो इस तरीके से गद्दा पल्ली मिल जाता है। ये जो गद्दा पल्ली मिलता है दस रुपये आपको इसलिए देना पड़ता है कि भाई इसकी धुलाई के लिए और साफ़ सफाई के लिए, और जो भी पैसा बचता है मंदिर निर्माण में जाता है कहीं ना कहीं। दोस्तों मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, इसमें जो दस रुपये जाता है और इसमें से जो भी पैसा बचता है मंदिर निर्माण के लिए जाता है और आपका कुछ हिस्सा मंदिर निर्माण में काम आ जाता है, दान पुण्य में काम आ जाता है। तो दोस्तों ये छोटा सा वीडियो था खाने पीने की व्यवस्था, और इस वीडियो में मैंने देखा यहाँ आने के बाद कैसे आप रह सकते हो, ये हॉलघर है। और आज मैं आप लोगों को इस वीडियो को यही समाप्त करना चाहूँगा। दोस्तों मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ दोस्तों, आप लोगों को पूरा समझ में आ गया कि खाने पीने की क्या व्यवस्था है, रहने की क्या व्यवस्था है मनौना धाम पर। तो जय बाबा khatu shyam, वीडियो को यही एंड करते हैं। जय हिंद।